अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिशाद। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे MIUI 14 का अपडेट Xiaomi की तरफ से कौन से कौन से डिवाइस के लिए रोल आउट किया जाएगा। जैसे कि आप लोग जानते ही हो, बहुत ही जल्द Xiaomi की तरफ से MIUI 14 को लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि Xiaomi की तरफ से ऑलरेडी MIUI 13 के जो बीटा वर्जन का अपडेट है उसे सस्पेंड किया गया है। तो इसका मतलब ये है कि आने वाले कुछ ही हफ्तों या फिर कुछ ही दिनों के अंदर ही MIUI 14 के बीटा वर्जन का अपडेट रोल आउट होने वाला है। हर बार ऐसा होता है जब भी नए वर्जन का अपडेट लॉन्च किया जाता है तो एग्जिस्टिंग जो MIUI का वर्जन है उसका डेवलपर अपडेट या फिर बीटा अपडेट को सस्पेंड किया जाता है, उसके बाद ही नए वर्जन का अपडेट रोल आउट किया जाता है। खैर जो भी हो, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे MIUI 14 का अपडेट Xiaomi के Redmi, Poco and Xiaomi के कौन से कौन से डिवाइसेस में आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर एक लिस्ट दिया गया है। हालांकि ये एक ऑफिशियल लिस्ट नहीं है, अनऑफिशियल है, क्योंकि लॉन्च होने से पहले कभी भी ऑफिशियल लिस्ट नहीं आता है। लेकिन ये सभी डिवाइसेस को MIUI 14 का अपडेट डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, सबसे पहला डिवाइस है Xiaomi 13 Pro, Xiaomi 13, Xiaomi 13 Lite, Xiaomi 12, 12 Pro। तो इस तरीके से Mi सीरीज़ के जितने भी डिवाइसेस आता है तो ये सभी डिवाइसेस में आपको MIUI 14 का अपडेट देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में। इसके बाद बात करते हैं Redmi सीरीज़ के डिवाइसेस के बारे में। जैसे कि Redmi Note 12 जो कि अभी तक इंडिया में या फिर ग्लोबली लॉन्च नहीं किया गया है, शायद MIUI 14 के साथ ही लॉन्च हो जाएगा। खैर जो भी हो, अगर नहीं भी होता है तो भी ये सभी डिवाइसेस में आपको फ्यूचर में MIUI 14 का अपडेट देखने को मिलेगा। इसमें जैसे कि Redmi Note 11, 11 5G, 11 SE, 11 SE Indian version, 11 4G device का भी नाम आपको देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर काफ़ी सारे डिवाइसेस है। आप अगर आपके डिवाइस का नाम देखना चाहते हो तो यहाँ पर वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। Redmi Note 8 2021 एडिशन डिवाइस को भी यहाँ पर लिस्ट में ऐड किया गया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसके बाद अगर बात करें पोको सीरीज़ के डिवाइसेस के बारे में, तो पोको सीरीज़ के ये सभी डिवाइसेस में आपको MIUI 14 का अपडेट देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो लगभग Xiaomi की ये सभी डिवाइसेस में आप लोगों को MIUI 14 का अपडेट डेफिनेटली देखने को मिल ही जाएगा। खैर जो भी हो, जब भी ऑफिशियल लिस्ट आएगा तो उसके बारे में आप लोगों को ज़रूर हम बता देंगे। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही।